हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करें एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है यूपी में उच्च प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, यानी कि इकतालीस हज़ार नई जूनियर सिक्स टू एट शिक्षक भर्ती के बारे में डिटेल में बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाने वाली सभी सटीक और सही जानकारियों के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो जूनियर विद्यालय होते हैं, जिनको आप सिक्स टू एट के नाम से जानते हैं, उच्च प्राथमिक, उसके अंदर सीधी शिक्षक भर्ती के लिए बहुत सारे अभ्यर्थियों के माध्यम से कई जो पिटीशन है वो फाइल की गई है लखनऊ बेंच के अंदर। इसी के क्रम में एक और अपडेट आप सभी के सामने निकल कर आ गई है, जहां पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि अगर बात की जाए इस याचिका को लेकर, पाँच जनवरी को पहली सुनवाई थी और उस दिन आपको मैंने बताया था कि इस मामले को फिर से लिस्टेड कर दिया गया है अगली सुनवाई के लिए, और जो इसकी अगली सुनवाई आपको देखने के लिए मिलेगी वो आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस यानी कि कल, कोर्ट नंबर सत्रह के अंदर बेंच आईडी तीस पचास और सीरियल नंबर की बात की जाए तो चार सौ छब्बीस है। सीरियल नंबर थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन उम्मीद है कि कल देर शाम तक इस मामले पर सुनवाई हो सकती है। जो भी अपडेट रहेगी आप सभी को इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। मुद्दे की बात यह है कि इकतालीस हज़ार पदों पर जूनियर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने के लिए प्रमोशन को रोककर सीधी भर्ती का विज्ञापन जारी करने के लिए अभ्यर्थियों के माध्यम से याचिका दाखिल की गई है, जिसको लेकर अब देखना होगा कि कोर्ट इस मामले पर अपना क्या रवैया अपनाती है, क्योंकि जूनियर शिक्षक भर्ती अगर आ सकती है तो वो कोर्ट के माध्यम से ही आ सकती है, क्योंकि सरकार का जो प्रमोशन कराने का मोटिव है वो यही है कि जो शिक्षक प्राथमिक में है उनको प्रमोशन के माध्यम से प्रोन्नति दे दी जाए और जो इकतालीस हज़ार पद है उसको भर दिया जाए। अगर ये इकतालीस हज़ार पदों पर प्रमोशन हो जाते हैं तो ये जो इकतालीस हज़ार पद होंगे वो प्राइमरी के लिए खाली हो जाएंगे, जहां पर प्राइमरी यानी कि वन टू फाइव की शिक्षक भर्ती होती है और उसमें अभी के लिए बीएड करने वाले अभ्यर्थी वैलिड नहीं है सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मुताबिक। तो ऐसे में अगर कोर्ट इकतालीस हज़ार पदों को सीधी भर्ती के माध्यम से भरने का आदेश दे देती है तो ये बीएड करने वाले अभ्यर्थियों के लिए सबसे बड़ी राहत होगी। जो भी अपडेट रहेगी कल देर शाम तक आप सभी को दे दी जाएगी। इस मामले को लेकर होने वाली सुनवाई कल आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस को लखनऊ बेंच में देखने के लिए मिलेगी। सटीक और सही जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि ये मामला थोड़ा पेचीदा है जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर। प्रदेश में बड़ी संख्या में जूनियर टीचर्स के पद खाली हैं, लेकिन सरकार सीधी भर्ती के बजाय प्रमोशन के माध्यम से इन पदों को भर देती है और बीएड करने वाले लाखों अभ्यर्थी बिना नौकरी पाए कहीं ना कहीं ओवरएज हो जाते हैं। अगर आप सहमत हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों तक शेयर कर दें।